हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को गुड मॉर्निंग। मेरा नाम Ravina shekhawat है और मैं अपने channel Sparking Future Sshekhawat bankers पर आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हमेशा की तरह मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक important current affair सेशन। अगर आपको एक current affairs सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, हिमालय क्षेत्र के खनिज संसाधन अल्प क्यों हैं? इसके ऑप्शंस हैं, हिमालय क्षेत्र क्रिस्टलीय शैल से निर्मित है, शैल सतरों के विस्थापन ने शैल विन्यास को अस्त व्यस्त कर दिया, उसे जटिल बना दिया है। इसके अलावा जलवायु दशाएं खनिजों के अन्वेषण के लिए उपयुक्त नहीं है। और डी ऑप्शन है, असोम भूभाग के कारण खनिजों का अन्वेषण कठिन हो जाता है। फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने सीडीएस के जो, अ, अ, पेपर में आए थे वहाँ से उठाए हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन, भारत ने कौन से उर्वरक आपूर्ति के लिए रूस के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? इसके ऑप्शंस हैं di ammonium phosphate, NPK, DAP, urea. इसका राइट आंसर है डाई अमोनियम फास्फेट। भारत ने डाई अमोनियम फास्फेट उर्वरक आपूर्ति के लिए रूस के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के पीछे का कारण है डीएपी की कीमतों को स्थिर करना और जॉर्डन, मोरक्को और चीन जैसे देशों पर निर्भरता कम करना। हाल ही में केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने की अध्यक्षता में एक उर्वरक मंत्रालय ने सभी, आ, जो कंपनियां हैं उनको और डीएपी व अन्य फास्फेट उर्वरकों की खुदरा कीमतों को में वृद्धि नहीं करने के लिए निर्देश दिए थे, क्योंकि मौजूदा जो रबी सीजन में किसानों को इनकी ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है। ये बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट दिमाग वाला डिसीजन, क्योंकि जो भारत में जो अभी रबी की फसलें चल रही हैं यहाँ पर जो mostly DAP, urea, di ammonium phosphate ये सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं फसलें। और इसके लिए जो अगर इनके अगर इनके भाव ज़्यादा होते हैं तो पता है जो हमारी खेती में जो खर्चा ज़्यादा लगता है, जिसकी वजह से लागत ही नहीं वापस मिल सकती, किसानों के हालात इसीलिए ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। और इसीलिए जो गवर्नमेंट के ये जो स्टेप है मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा होने वाला है। और ज-, जब 2022 में बोले थे किसानों की आय दुगुनी करनी है, उसमें भी इसका बहुत बड़ा योगदान रहेगा। सरकार ने डीएपी पर सब्सिडी को भी 500 रुपये प्रति बैग से 140% बढ़ाकर 1200 रुपये प्रति बैग कर दिया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, सरकार ने बैक्टीरियल वायरल संक्रमणों की निगरानी के लिए भारत का पहला कौन सा कन, कौन सा कंसोर्टियम लॉन्च किया? इसके ऑप्शन है the clean one health, health and wealth, clean and health. इसका राइट आंसर है वन हेल्थ। सरकार ने बैक्टीरियल वायरल संक्रमणों की निगरानी के लिए भारत का पहला वन हेल्थ कंसोर्टियम लॉन्च किया है। इसमें DBT national institute of animal biotechnology Hyderabad Telangana के नेतृत्व में 27 संगठन शामिल होंगे। इनका शुभारंभ जैव प्रौद्योगिकी विभाग की सचिव डॉक्टर रेणु स्वरूप के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इन्होंने किया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, आईसीएमआर ने कितनी भाषाओं में मुद्रा टूल बॉक्स जारी किया? इसके ऑप्शन है 10, 15, 5, 40। इसका राइट आंसर है 5। आईसीएमआर ने 5 भाषाओं में मुद्रा टूल बॉक्स जारी किया। ये मुद्रा आ, ये है multilingual dementia research and assessment tool. Indian council of medical research ने पांच भाषाएं कौन सी है? हिंदी, बंगाली, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, इन भाषाओं में मुद्रा टूल बॉक्स जारी किया। मुद्रा टूल बॉक्स भारत के हल्के संज्ञानात्मक हानि अनुसंधानात्मक और चिकित्सकीय प्रथाओं में सुधार के लिए आईसीएमआर एनसीटीबी साझेदारी का नेतृत्व के लिए एक परियोजना है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? इसके ऑप्शन है 94, 90, 100, 101। इसका राइट आंसर है 101। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की जो रैंक है वो है 101, मतलब 101वीं रैंक है। 116 देशों में से भारत की रैंक है 101वीं। इसकी इस हिसाब से भारत की सिचुएशन बहुत ही खराब है। अगर भारत के पड़ोसी देशों के साथ कंपैरिजन किया जाए तो पाकिस्तान 92, बांग्लादेश 76 और नेपाल 76 स्थान पर है। यह रिपोर्ट आयरिश सहायक एजेंसी कंसर्न वर्ल्ड लाइफ और जर्मन संगठन वेल्ट हंगर लाइट द्वारा जॉइंटली तैयार की गई है। 2020 में भारत चौरानवे स्थान पर था, जो कि अब फिसल कर एक सौ एक स्थान पर आ गया है और भारत को सीरियस लेवल की भुखमरी वाले देशों में गिना गया है। देखिए यहाँ पर जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, इसका जो जिस तरह के पैरामीटर लिए जाते हैं उनमें भारत की जो भारत की जो पब्लिक है उनका जो खा, खान पान वगैरह ये सब वैसे भी फिट नहीं बैठता है, क्योंकि भारत में 40 परसेंट से ज़्यादा लोग शुद्ध शाकाहारी हैं और जो हंगर इंडेक्स में जो पैरामीटर्स लिए जाते हैं वो न्यूट्रिशन बेस्ड होती है। और भारत में ऑफकोर्स अगर 40 परसेंट लोग अगर शुद्ध शाकाहारी हैं तो उनको जो ये न्यूट्रिशन है वो कम मिलते हैं, विटामिन होते हैं वो कम मिलते हैं, जिनकी वजह से इस हंगर इंडेक्स में भारत इस भारत का, भारत के लोग हैं वो इनके पैरामीटर से नीचे रह जाते हैं। इसके अलावा अब की बार लॉकडाउन और जो महामारी थी इसका भी बहुत बड़ा योगदान रहा है, जिसकी वजह से मोस्टली सभी देशों की ही जो ये रैंक है वो गिरी है। लेकिन भारत सरकार ने इस ग्लोबल हंगर इंडेक्स को रिजेक्ट कर दिया है, क्योंकि अगर हमारे पड़ोसी देश के हालात, जिनके वैसे भी खाने महंगाई इतनी ऊंची है और हर चीज़ में वो लोग हमसे उनके हालात बदतर ही हैं, अगर उनके हालात हमसे अच्छे हैं तो ये ये पॉसिबल हो ही नहीं सकता कि पाकिस्तान जैसे देश भी हमसे पीछे हों ये हंगर इंडेक्स में, इसलिए ज़्यादा रिलायबल नहीं है। और वैसे भी जितनी भी जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो भी डाटा इकट्ठा करती है वो सेकेंडरी डाटा होता है, इसकी इतनी ज़्यादा रिलायबिलिटी नहीं होती है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, भारत यूएनजीए में भारी बहुमत के साथ कौन से कार्यकाल के लिए यूएनएचआरसी के लिए फिर से निर्वाचित हुआ? इसके ऑप्शन है फाइव, सिक्स, थ्री, फोर। इसका राइट आंसर है छः। भारत यूएनजीए में भारी बहुमत के साथ छहवें कार्यकाल के लिए UNHRC United Nation Human Right Council में फिर से निर्वाचित हुआ है। भारत को एक सौ तिरानवे में से एक सौ चौरासी वोट मिले हैं। यूएनएचआरसी इसके अध्यक्ष है Nazhat Shameem Khan, headquarter Geneva Switzerland में। इसकी स्थापना 16 मार्च 2006 में हुई। यह वर्ल्ड वाइड जो ह्यूमन राइट है, ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है यह संस्था। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, विश्व दृष्टि दिवस 2021 कब मनाया गया? इसके ऑप्शन है 13 अक्टूबर, 14 अक्टूबर, 15 अक्टूबर, 16 अक्टूबर। इसका राइट आंसर है 14 अक्टूबर। विश्व दृष्टि दिवस 2021 14 अक्टूबर को मनाया गया, जिसकी थीम थी लव your eyes. इसके अलावा वर्ल्ड स्टूडेंट डे 2021 कब मनाया गया? 15 अक्टूबर को। वर्ल्ड वर्ल्ड स्टूडेंट डे 2021 15 अक्टूबर को मनाया गया। यह दिन भारत के जो ग्यारहवें राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम आजाद है उनकी जयंती का प्रतीक है। जो एपीजे अब्दुल कलाम है इनको भारत का मिसाइल मैन भी कहा जाता है। एपीजे अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 रामेश्वरम तमिलनाडु में हुआ था। इनकी मृत्यु 27 जुलाई 2015 में शिलांग मेघालय में हुई। इनको भारत रत्न का जो भारत का जो सर्वोच्च अवार्ड उनसे सम्मानित किया गया। हुवर पद्म, पद्म भूषण आदि, इसके अलावा बहुत सारे जो सम्मान उनसे सम्मानित किया गया था। एपीजे अब्दुल कलाम हमारे आदर्श हैं, क्योंकि इनका जो योगदान हमारे जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा था और दुनिया की नज़रों में इन्होंने मिसाइल मैन, क्योंकि भारत के लिए इनको सबसे पहले मिसाइल भी इन्होंने ही लॉन्च करवाई थी और इनके बहुत बड़े बड़े योगदान रहे हैं। ये हमारे देश के पॉलिटिशियन, राष्ट्रपति के साथ साथ एक बहुत बड़े वैज्ञानिक भी थे। इसके अलावा ग्रामीण महिलाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी 15 अक्टूबर को मनाया गया।
और ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे भी 15 अक्टूबर को मनाया गया। सो फ्रेंड्स, हमारा आज का अंतिम question, question of the day कल वाला, निम्नलिखित में से कौन सा सागर बिना तटीय रेखा का है? इसके ऑप्शंस है उत्तर सागर, सारगासो सागर, बाल्टिक सागर, बेरिंग सागर। इसका राइट आंसर है सारगासो सागर। सारगासो सागर जिसका जो बिना तटीय रेखा का है। सारगासो सागर की कोई तट रेखा नहीं है। यह उत्तरी अटलांटिक महासागर का एक भाग है। यह पश्चिम के गल्फ स्ट्रीम, उत्तर में उत्तरी अटलांटिक धारा, पूर्व के कनेरी जलधारा तथा दक्षिण के उत्तरी विषुवतीय जलधारा से घिरा हुआ है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा एक करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.